हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे जोड़ और घटाव। जोड़ और घटाव करना तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, हमारे पास में यहाँ पर है जोड़, तो इस संख्या को हम जोड़ेंगे। यहाँ पर इकाई के अंक में हम इकाई का अंक जोड़ते हैं, दहाई में दहाई का अंक और सैकड़ा में सैकड़े का अंक जोड़ते हैं। तो सबसे पहले ये है इकाई का अंक, तो इकाई के में इकाई का अंक जोड़ेंगे। उसके बाद में ये है दहाई का अंक, दहाई में दहाई, और सैकड़े का अंक है, सैकड़े के अंक में सैकड़े का अंक जोड़ेंगे। तो चार और आठ को जोड़ेंगे, तो चार में आठ जोड़े या आठ में चार जोड़े, बात एक ही होती है। तो यहाँ पर आठ है, यहाँ चार है, ठीक है। तो आठ में हम चार जोड़े, एक दो तीन और चार, तो आठ में चार जोड़ेंगे तो आठ से आगे नौ दस ग्यारह और बारह, कितने होते हैं? बारह हुए हैं। अब बारह के बारह नहीं लिखेंगे क्योंकि हमारे पास में संख्या आगे भी दी गई है, तो बारह में हम लिखे देंगे केवल दो, बारह का दो, और हासिल का एक लगा देंगे, ये जो ढाई का अंक है इसको हासिल पे लगा देंगे। उसके बाद में छह, एक और छह हासिल की जोड़ देंगे, एक और ये छह सात हो गए, सात और सात में सात जोड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच छह और सात, सात में सात जोड़ेंगे तो आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह, कितने हो गए? चौदह हो गए। चौदह का चार लिखेंगे केवल यहाँ पर, और एक हासिल का इस तरफ सैकड़ा में लगा देंगे, ये एक सैकड़े का अंक है तो सैकड़ा पे लगा देंगे। एक और पांच हो गए छह, और छह में कितने जोड़ने हैं? एक दो तीन जोड़ने हैं, तो सात आठ और नौ, तो ये हो गए नौ, नौ सौ बयालीस हमारी इन संख्याओं का योग हो गया। उसी तरह इन दोनों को जोड़ेंगे, तीन और चार को जोड़ेंगे तो चार में तीन या तीन में चार जोड़े, बात एक होती है, तो चार में तीन जोड़ लेंगे, एक दो और तीन, तो चार में तीन जोड़ेंगे तो चार से आगे पांच छह और सात, तो कितने हो गए? सात। उसके बाद में है यहाँ हासिल नहीं बचा, अब चार में चार जोड़ेंगे तो एक लाइन और खींच लेते हैं, तो चार में चार जोड़ेंगे तो चार से आगे पांच छह सात और आठ, ये हो गए आठ। यहाँ है दो और दो में दो जोड़ेंगे तो कितने हो गए? चार। तो ये हमारे जोड़ तो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम करेंगे घटाव। सबसे पहले यहां पर है चार, चार में से हमें कम करने हैं कितने? तीन कम करने हैं, तो एक दो तीन और चार, चार में से तीन कम करेंगे तो तीन लाइन काट देते हैं, एक दो और तीन काट दी, कितनी बची? एक बची है। तो चार में से तीन कम करें तो कितने बचे? एक बचेंगे। उसके बाद में है आठ, आठ में से कितने कम करने हैं? चार, एक दो तीन चार पाँच छह सात और आठ, आठ में से चार कम करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, चार कम करने हैं, एक दो तीन और चार, कितने बची? एक दो तीन और चार, तो आठ में से चार कम हुए तो चार।
अब है छह में से हमें कम करना है दो को, तो यहाँ पर छह लाइन ले लेंगे, एक दो तीन चार पांच और छह। छह में से हम दो लाइन कम कर देंगे, एक लाइन दो लाइन कम कर दी, एक दो तीन और चार, तो कितने बचे? चार बचे। अब हम करेंगे अगला हासिल का घटाव। यहां पर चार है और चार में से हमें कम करने हैं सबसे पहले तीन, तो एक दो तीन और चार, चार में से तीन काट दो, एक दो और तीन काट दे, कितने बची? एक बची, तो एक लिख दिया हमने यहां पर, ठीक है। अब पांच है ऊपर और नीचे है छह, तो पांच में से छह नहीं जाते क्योंकि छह बड़ा है और पांच छोटा है, तो ये है दहाई का अंक, तो हम सैकड़ा में से हासिल ले लेंगे। सैकड़ा में से एक हासिल लिया तो यहाँ आगे लगते ही ये हो गए पंद्रह, ठीक है, और यहाँ सात अंक रह जाएगा सैकड़ा का, तो पंद्रह में से हम करेंगे छह कम, तो छह कम हो गए, छह से आगे कितने बचे? सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो गिन लो इनको कितना बचा है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ और नौ, तो पंद्रह में से छह हुए तो कम हुए तो नौ। फिर हम सात में से दो कम करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छह और सात, सात में से हम कम करेंगे दो लाइन कम करेंगे, तो कितनी बची? एक दो तीन चार और पाँच, तो ये बची है पांच लाइन। तो ये हुए हमारे हासिल के घटाव। तो बच्चों आज के इस वीडियो में हमने हासिल के जोड़ और हासिल के घटाव सीखे हैं। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए।